बीजेपी अध्यक्ष अमिट शाहने के अंग्रेजी अख़बार से बाचीत में बड़ा अध्यान दिया है अमिट शाहने कहा 2019 तक बीजेपी का वोट शेर 50 पीसद हो जाएगा बता दे कि 2014 बे बीजेपी को 31 पीसद वोट मिले थे वहीं 1984 में इंदरा गांधी की हत्या के बाद हुए लोगसभा चुनाव में कॉंग्रिस को अब तक सबसे ज्यादा 49 पीसद वोट हासिल हुए थे बीजेपी सुप्रीमो मायवती इंदरनो करनाटक में पूर प्रधान मंतरी देवेगोडा की पार्टी जेडियस के लिए चुनाव प्रचार कर रही है मायवती ने एक नीजी चानल को दिया इंटिव्यू में कहा है कि 2019 में होने वाले लोगसभा चुनाव को लेकर समाजवादी पार्टी के साथ गडबंधन सीटों के बटवारे को लेकर जल्द एलान होगा आपको बता दे कि दक्षिन के राजिक करनाटस में बेस्पी ने जेडियस के साथ गडबंधन किया है जमू कश्मीर में पत्थरबाजों का शिकार अप्रयचक भी हो रहे हैं श्रीनगर गुलबर्ग रोट पर कल हुई पत्थरबाजी में चन्नई से गुबने आए 22 साल की एक युवक तिरुमणी की जान चली गई बताया जा रहा है कि सुरक्षा बलो और प्रदर्शन कारियों के बीच जड़ब चल रही थी तब ही वहां से जा रहा तिरुमणी पत्थरबाजी का शिकार हो गया इलाज की दौरान युवक की मौत हो गई इस घटना में हनवारा की रहने वाली 19 साल की सबरीना भी गंभी रूप से घाल है जो अस्पताल में भर्षी है गटना के बाद मुख्यमंटरी महबूबा मुफ्ती ने अस्पताल जाकर पत्थरबाजी का शिकार हुए मुर्टक तिरुमणी के परिवार से मुलाकात की परिवार से मिलने के बाद मुख्यमंटरी महबूबा मुफ्ती ने कहा कि ये बहुत भी दुखत है और मेरा सिर्फ शर्म से जुग गया है पिछले दिनों शोपिया में भी पर्तरबाजों ने एक स्कूल बस पर पत्राफ कर दिया था जिसमें दो बच्चे घायर हो गए थे त्वरित में अब बात करेंगे तेरा राज्जे और दो केंडर शासित प्रदेशों में मंडराते आंधी तुफान के खतरों से जुड़ी खबर से मौसम विभाग ने आज दिली एंसियार में दोपहर तीन बजे से शाम साथ बजे के बीच तेज हमाओं के साथ बारिश का अंदेशा जताया है बीती रात ग्यारा बचकर बीस मिनट पर तुफान ने दिली एंसियार और हरियाना में दस्तक दी करीब 70 किलो मिटर प्रति घंटे के रफ़तार से टकराया तुफान आज फिर दस्तक दे सकता है कल आधी रात को आए तुफान के बाद कई जगे पेड और बिजली के खंबे गिर गए ट्रैफिक सूस्त रहा तुफान में किसी तरह के जानमाल के नुकसान के खबर नहीं है दिली एंसियार में आधी तुफान के बाद आज भी तेज हवाई चल रही है दिली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आज आधी के साथ बारिश की आशंका है एत्याद के तौर पर आज जिली में दूसरी पाली के स्कूल बंद रहेंगे गाजयबाद, मेरट और मुजफर नगर समेट पश्चिमी उपी के सभी जिलों में आध स्कूल बंद जब कि आगरा और हाथ रस में आटवी तक के सभी स्कूल बंद शामली में कल रात बारिश और धूल भरी आंधी आई हर्याणा में आधी तूफान से भारी नुकसान हुआ है चंदिगर, गुरुग्राम, फरीदाबाद में कई जगे आधी तूफान के बाद पेड उखड गए जिससे लोगों को आज ट्रैफिक में दिखकतों का सावना करना पड़ सकता कल शाम राजस्तान में तूफान से जंजीवन अस्त्वयस्त रहा कल शाम पांच बजे के करीब बीका नेर, जुनजुनू और सीकर में तूफान ने दी दस्तर तूफान के बाद सडकों पर जीरो विजिबिलिटी देखते हैं को मिली भारत पाकिस्तान के सीमा वर्थी इलाकों से उमड़ा रेत का गुबार उद्राकर में तूफान से पहले ही मौसम खलाब हो गया है चमोली में बारिश और बर्फबारी हुई है चमोली में ओले भी गिरे हैं चमोली जिले में पढ़ने वाले बदरीनाध धाम में भी बर्फबारी हुई है ऐसा बताया जा रहा है कि करीब 15 साल बाद बदरीनाध में मई के महीने में बर्फबारी हुई है मौसम विभाग निदेश के 13 राज्यों और दो केंदर शासित प्रदेशों में आंथी तूफान और बारिश का अलर्ड जारी किया था अलर्ड के मुताबिक आज जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्राखन, पंजाब और यूपी के तराई वाले इलाकों में आंथी तूफान के साथ बारिश की संभावना है मौसम वैग्यानिकों के मुताबिक गर्मियों में तूफान आने की वज़े है पश्रमी विशोब याने की वेस्टन डिस्टर्बिंस वेस्टन डिस्टर्बिंस घूमादे सागर से उठी तूफानी हवाओं को कहा जाता है इसकी असर वाले इलाकों में तेज आन्धी, तेज तूफान आता है तेज हवाओं के चलने से गरज के साथ बरसाथ होती है CSGS लोग लीती के उपीनिन पोल के मुताबिक करनाटक में किसी को बहुमत नहीं कॉंग्रेस सबसे बड़ी पार्टी, बीजेपी दूसरे नंबर पर देवेगोडा बन सकते हैं किंग मेकर कॉंग्रेस को 97 सीटे, बीजेपी को 84 सीटे, देवेगोडा की पार्टी जेडियस को 37 सीटे और अन्य को 4 सीटे मिलने का नुमान है 224 सीटो वाली करनाटक विधान सभा में बहुमत का आकड़ा है, 113 पूर्फ कॉंग्रेस सदेप सोनिया गांधी आज करनाटक के चुनावी दंगल में उतरेंगी सोनिया करीब 20 महीने बाद पार्टी के लिए वोट मांगने के मकसद से जनता के बीच होंगी सोनिया ने इससे पहले 2016 में यूपी विधान सभा चुनाव के दौरान प्रचार किया था लेकिन बारानसी में रोडशो के दौरान अच्छानक उनकी तब्यद बिगड गई थी आच्छान सारहे चार बजे सोनिया करनातक के बीजापूर में एक रैली को संबोधित करने वाली है करनातक जुनाव में एक रैली के दौरान प्रधानमंतरी मोदी का बेरोजगारी को लेकर कॉंगरेस पर निशाना राहुल पेट्रोल डीजल के बड़े दामों को लेकर मोधी सरकार पर जम कर बरसे राहुल ने कहा कि मोधी सिर्फ स्पीकर और एरप्लेन मोड का इस्तमाल करते हैं वक मोड का इस्तमाल कभी नहीं करते राहुल आज बांगलूरू, चिकबलापूर, तुमकुर जिलो में चुनाप प्रचार करेंगे विधानसवा चुनाप को देखते हुए राहुल का ये तीन महिने में नौवा करनाटक का दौरा है पूर प्रधान मंतरी और कॉंग्रेस के वरिशनेता, डॉक्टर मन्मोहन सिंग ने मन्मोहन सिंग ने कहा कि मोडी ने बयानबाजी कर प्रधान मंतरी पर की Väरिमा गिरा दी हूँ बीजेपी अद्रक्ष अमिच चाह करनाटक में पार्टी के लिए ताबर दोड प्रचार कर रहे हैं अमिच चाह ने कल करनाटक में दो जगों पर रोट्शो किया नारगुंडु में एक रैली की दौरान अमिच चाह ने राहुल गांधी पर हमला बोलते वे का कि राहुल ने हार स्विकार कर ली है कॉंग्रेस की दिलंबित नेता मडी शंकर रैयर ने पाकिस्तान जाकर पिये मोदी के खिलाफ फिर बयान देकर नया बवाल खड़ा कर दिया है लाहूर में मडी शंकर ने कहा कि मोदी राज में देश को हिंदू राष्ट बनाने की कोशिश हो रही है मडी शंकर रैयर पहले भी अपने बयानों को लेकर सुर्कियों में रहे है सुप्रेम कोर्ट के चीफ जस्ट lush दूपक मिष्ट्रा के खलाफ महवयोग प्रसाफ खारीज होने के خलाफ कॉंग्रेस सांसतों के याचिका पराज कोष में सुनवाई होगी और प्राश्पती विनकयान आईडू के ओर से प्रस्ताफ खारिज होने पर कॉंग्रेस आंसत प्रताप सिंग बाजवा और अमी आगनिक ने कोर्ट में इसे चुनौती दी थी आज पांच जजों की बेंच इस मसले पर सुनवाई करें अब आपको दिखाते हैं सुक के समाचार यानि वैसे समाचार वैसी तस्वीरें जो आपको सुक देती हैं आपको प्रेडना देती हैं और मैं आपको बताऊंगी वेसे समचार जिसमें होती है आपके काम की बातें वो समचार जो आपके जीवन पर अच्छा असर डालते हैं आपको सुख़त अनुभव देते हैं और सबसे पहले तिलांगाना की एक डीम की सुख़त खबर तिलांगाना के आदिलाबाद जिले की डीम डी दिव्या ने आदिवासी करमचारी की शादी में डांस किया डीम की मिलनसार रवाईय से गाउंवाले भी काफी खुश हुए डीम दिव्या की दफ्तर में बागबानी का काम देखने वाले सुधाकर की शादी थी जिसमें डीम को नियोता दिया गया था डीम दिव्या ना सिर्फ शादी में शामिल हुई बलकि उनके साथ पाराम पर एक डांस भी किया इसे कहते हैं जनता कसेवर महिला भून हत्या की खबरें आपको दुख देती हूंगी लेकिन आज हम आपको एक ऐसे गाउं की कहानी दिखा रहे हैं जहां बेटी होने पर खुश्या मनाई जाती हैं मद्यब्रदेश के टीकम गर्जिले के हर पुरा गाउं में बेटियों को देवी का रूप पाना जाता है और उनकी पूजा की जाती है यही वज़े है कि इस गाउं में पुरुशों की तुलना में महिलाओं की संख्या जादा है हमें इस गाउं की 1421 लोगों की जन संख्या में 743 महिलाएं और 678 पुरुश है लू के थपेडों से इंसान तो इंसान अब भगवानों को भी उनके भग ठंटक देने की कोशिश कर रहे हैं कानपूर में मंदिर परिशर को ठंटा बनाये रखने के लिए कहीं कुलर तो कहीं एसी लगवाय जा रहे है वहिनाकपूर में भी भगवान को गर्मी से बचाने के लिए कई तरह के इंतजाम किये जा रहे है अयोध्या श्री कनक बिहारी सरकार कनक भवन मंदिर में अदभुद नजारा मंदिर के गर ब्रे में फूल बंगला बनाये गया है मंदिर परिसर को फूलों से सजाने के लिए पूरे देश से पूल मंगाये गये भगवान के दर्शन और फूल बंगले की छांकी देखने के लिए श्रधालों और साधू संतों का तांता लगा हुआ है एमदबाद की सीधी सेयद मस्जिद सेलानियों के आकरशन का केंदर बन गई है जापानी पीम शिंजो आवे के पीम मोदी के साथ मस्जिद देखने आने के बाद से सेलानियों की आमद यहां बढ़ गई है इसे 1572 में सुल्तान शम्सु दीन मजफर शाहा तुरित्य के शासंकाल में एथियोपिया के सीधी सेयद ने बनाया था मजफर शाहा गुजराच सल्तनत के आखरे सुल्तान थे बेटियों के कदम लगातार बढ़ रहे हैं अब MP के सागर में National Highway 26 पर बने चितोरा टोल प्लाजा पर बेटिया अपनी ड्यूटी नभा रहे हैं टोल प्लाजा पर महिलाओं की तैनाती के बाद जगडों में कमी आई है इस बदलाव के बाद कम्पनी ने अपने सभी टोल ना के महिलाओं के सुपूर्ट करने का पैसला किया है अब आपको जल्दी घर बैटे पेट्रोल डीजल मिलेगा BSNL यूजर्स के लिए अच्छी खबर BSNL ने अपनी फ्री संडे कॉलिंग सर्विस के प्लान को बंद ना करने का फैसला लिया है इस योजना के तहट लैंड लाइन और ब्रॉट्बैन यूजर्स रविवार को रात साढ़े दस बज़े से लेकर सुबा छे बज़े तर अनलिमिटेड बाते कर सकते हैं और अभी आपने देखें त्वारित सुके समाचार अब वक्त है त्वारित दुख का यानि हाद से और अफराद जगत से जुड़े वो समाचार वैसी तस्वीर है जो आपको दुख तो देती हैं लेकिन इनके बारे में जानना भी आपके लिए है बेहत जरूरी तो आईए देखते हैं त्वारित दुख दिली के देश बंदू गुपता रोड इलाके में रहने वाली एक नेट्रोहीन लड़की के साथ रेप का मामला सामने आया है पुलिस के मताबिक आरोपी परित लड़की के पडोस में ही रहता है और किसी काम के बहाने बुला कर उसने ये घिनोना काम किया पुलिस के लड़की ने आवाज से आरोपी को पहचान दिया दिली के शेक सराय की पुषपावती सिंगानिया हॉस्पिटिल के बाहर पार्किंग में खड़ी एम्बुलेंस में अचानक आग लग गई जिस एम्बुलेंस के अंदर सो रहे दो लोगों की जल कर मौत हो गई जब कि आगे के हिस्से में सो रहा शक्स बुरी तरह जुलत गया हवा के कारण इतिनी तेज हो गई बगल में खड़ी दो और अम्बुलेंस को भी चपेट में ले लिया आग की वजों का पता नहीं चल पाया दिली से सटे गाजयबाद में सुरक्षा गाड ने पार्टी करने से बना किया तो नशे में धुत लड़कों ने गाड को बेरहमी से पीट कर अधुमरा कर दिया गाड दिली के जेटीबी अस्पताल में वेंटिलेटर पर है पुलिस ने इस मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया दिली से सटे गाजयबाद में एक बिजली घर बना शरावियों का अट्ड़ा बतायजवारा है कि नंदग्राम इलाके के बिजली दफ्तर में नाइट शिफ्ट में काम करने वाले कर्मचारी खुले आम शराप पीते हैं बिजली अधिकारी ने दिया जांच का श्वासर हर्याना के ग्रुगराम के सोहना में महीला को किटनाफ कर ग्यांगरे पिडिता के फोन कॉल के बाद परिवार वालों ने महीला को चुड़ाया पुलिस ने शिकायत के बावजुद आरोपियों की गिरतारी नहीं की बिहार के विशाली में एक टीचर की वाइक सवार तीन बदमाशों ने स्कूल में घुसकर हत्या कर दी हत्या की वजों का आभी तक नहीं पता चल पाया है पुलिस इसे सोची समझी साज़िश के तहत हत्या का मामला मान रही है फिलाल चानबीन में जूटी है पुलिस पाकूरजिले के कांकर बोना गाउं में नाबाले को रेप के बाद जलाया लड़की की हालत नाज़ोर फुलिस ने आरोपी को गिरफتार कर लिया यूपि के बारा बंकी में एक प्रेमिका पर अपने पहले प्रेमिकी गोली मार कर हत्या करवाने का आरोप लगा है पुलिस के मताबिक प्रेमी का ने अपने दूसरे प्रेमी को शादी का जांसा दे कर हत्या करने के लिए राज़े किया पुलिस ने आरोपी प्रेमी को तो गिरफतार कर लिया मगर प्रेमी का अब तक फरार बताई जा रही है MP के जवलपूर में एक व्यापारी के परिवार को घर में बंदक बनाकर बद्वाशों ने लूट की हथ्यारवन बद्वाश व्यापारी के घर से करीब 70 लाख के जेवर और 3-4 लाख की नकदी लेकर फराग होगा देश के सबसे अमीर अम्बानी परिवार की बेटी इशा अम्बानी का रिष्टा बिसनस्मेन आनंद पिरामल के साथ तैह हुआ है मुंबई में मुकेश अम्बानी के घर शादी पक्की होने का मना शांदार जश्ट कई बॉलिवूट सितारों ने शिर्कत की मुंबाई में आज होगी अभिनेतरी सोनम कपूर की शादी, सोनम बिसनस्मेन आनंद आहूजा से शादी कर रहे है मुंबाई में सुभा 11 बजे से रस्में शुरू होंगी, रात 8 बजे मुंबाई के होटेल लीला में होगा रिसेप्शन कल रात सोनम की मेंदी और संगीत की रस्म में शामिल होने के लिए बॉलिवूट सितारे भी पहुंचे राश्ट्य मारवाधिकार आयोग ने तमिलाडू सरकार और सीवी एसी को भेजा नोटेस नीट की परिक्षा देने के लिए राजे में ही सेंटर बनाने की मांगी ताकि चातरों को परिक्षा देने के लिए दूर ना जाना पड़े आपको बता दे कि तमिलाडू से केरल परिक्षा देने गए एक चातर के पिता की हार्ट अटाक से मौत हो गई उस समय चातर एना कुरलम में परिक्षा दे रहा था पत्रकार उपेंद्रूराई की CBI हिरासत को दो दिन के लिए और बढ़ा दिया गया है उपेंद्रूराई पर आरोफ है कि उसने वाइट लाएंड डवलपर से 15 करोड से ज्यादा की रकम की मांग की ये भी आरोप है कि उन्होंने इंकम टैक्स का चापा और मीडिया में खबर रुकवाने के लिए ये रकम मांगे दिल्ली के विदेशी डाक विभाग में रेविन्यू इंटेलिजन्स निदेशाले की टीम ने चापा मार कर पार्सल में छिपा कर रखे गए नशीले ड्रक्स की टैबलेट और कैपसूल बरामत किये हैं इनकी कीमत करीड 10 करोड से जादा बताए गई है इन्हें हबल और हेल्थ का प्रोड़क बता कर विदेश में बेचने की उजना थी कॉलकाता की पंडितिया रोड पर बाइक सवार बदमाश चलती कार में सवार लोगों पर आइसिट फेक कर फरार हो गए जांच में जुटी है बुलिस कॉलकाता में स्टीफ की टीम ने मावादियों को हत्यार सप्लाई करने वाले गिरों का भंडा पोर किया स्पेशल टास्क फोर्स ने छे लोगों को गिरफतार किया जिसमें चार लोग बाबु घाट से गिरफतार किये गए है इनमें दो लोग बं बनाने वाली फैक्टरी के कर्मचारी बताया जा रहे हैं इनके पास से भारी मात्रा में हत्यार बरामत होई आईपिल से विराज कोली के लिए बूरी ख़बर आई है आईपिल में विराज कोली की टीम बैंगलूरू प्ले आफ की रेस से बाहर हुई कल राथ रोमांचक मैच में हैजरबाद ने बैंगलूरू को पांच रन से हरा दिया 147 रून के लक्षे का पीछा करने उत्री बैंगलूरू की टीम 141 रून ही बना सकी बैंगलूर और हैदरबाद मैच में आखरी ओवर में दिखा आईपिल वाला रोमांच आखरी ओवर में बैंगलूर को जीत के लिए बारहर रन चाहिये थे गेन बाजी करे बूरनेश्वर कुमार ने ओवर में खर्च किये सिर्फ छे रन साथी आखरी गेन पर एक लिकेट भी जटका और अंतालिका में हेदरबाद अब टॉप पर बनी हुई है दस माच में 16 अंगों के साथ हैदरबाद का प्ले आउफ में पहुंचना लगभगते है दूसरे नंबर पर 14 अंगों के साथ चेन्नाई की टीम तीसरे पाइदान पर पंजाब और चौथे नंबर पर कॉलकता की टीम आईपेल में आज राद आट बजे पंजाब का मुकाबला राजस्थान से होगा पिछले माच में राजस्थान को हराने के बाद पंजाब के होसले बुलंध है वहीं राजस्थान की टीम लगाता खराप प्रदर्शन कर रही है और इंज कैप पर अमबाती राइडू का कबजा बरकरार है अमबाती के 10 माचों में 423 रन हुए हैं दूसरे नंबर पर केन विल्यमसन है विल्यमसन के 10 माचों में 410 रन और इसमें तीसरे नंबर पर है सूरे कुमार यादव चौथे पाइदान पर विराज कोली को जगे मिली है परपल कैप पर उमेश यादव का कबजा यादव ने 10 मैच मिली है 14 विकेट दूसरे नमबर पर बने हार्डिक पांडिया के भी 14 विकेट है लेकिन अच्छी एकॉनमी के चलते परपल कैप मेश यादव के पास है तीसरे नमबर पर सिधार्ट कॉल और चौथे पर राशिक खान है राज़ों के खबरों के शुरुआत तूफान के खबर के साथ दिली इंसियार में बीती राज शांती से गुजर गया तूफान मौसम विभाग ने आज फिर दिली इंसियार में दोपहर तीन बज़े से शांस साथ बज़े के बीच तेज हवाओं के साथ बारिश का अंदेशा जाहर किया है बीती राद 11 बज़ कर 20 मिनट पर तूफान ने दिली इंसियार और हर्याना में दी दस तक गरीब 70 किलो मिटर प्रती घंटे के रफ़तार से टकराया तूफान गुजरा आंधी तूफान के बाद कई जगे पेड और बिजली के खंबे गिरे धूल बरी आंधी चली ट्रैफिक सूस रहा तूफान में किसी तरह के जानमाल के नुकसान के खबर नहीं दिली एंसियार में आंधी तूफान के बाद आज भी तेज हवाई चल रही हैं दिली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आज आंधी के साथ बारिश की आशंका है एतियाद की दौर पर आज जिली में दूसरी पाली के स्कूल बंद रहेंगे काज़यबाद, मेरत और मुजफर नगर समें पश्चिमी यूपी में सभी जिलों में आज स्कूल बंद जबकि आगरा और हात्रस में आठवी तक के सभी स्कूल बंद शामली में कल राट बारिश और धूल भरी आंधी आई दिली एंसियार के बाद आज उत्रा खंड में असर दिखाएगा तूफान उत्रा खंड में बारवी तक के सभी स्कूल बंद किये गए उत्रभारत के अलावा आज पूरवी भारत में भी आंधी तुफान का इलट है उत्राखंड में तुफान के पहले ही मौसम खराब हो गया है चमोली में बारिश और बर्वारी हुई है चमोली में ओले भी गिरे हैं उत्राखंड के फूर मुखेवंटरी हरी श्रावत भी केदारनात में फसे है मौसम विभाग ने देश के तेना राज्यों और दो केंदर शासित प्रदेशों में आंधी तुफान और बारिश का इलट जारी किया था हिलट के मताबिका जमू कश्मीर, हिमाचिल प्रदेश, उत्राखंड, पंजाब और यूपी की तराईवाले इलाकों में आंधी तुफान के साथ बारिश की संभावना है हर्याडा में आंधी तुफान से भारी नुकसान हुआ है चंडीगड, गुरुग्राम और फरीदाबाद में कई जगा आंधी तुफान के बाद पेड उखड गए हैं जिससे लोगों को आज ट्राफिक में दिक्कत का सामना करना पर जबता है कल शाम राजस्तान में तुफान से जंजीवन अस्वेस रहा राजस्तान के बीकानेर में कल शाम के तुफान के बाद मौसम का मिज़ाज बदल गया है करीब 45 डिगरी में तप रहे राजस्तान को तुफान और बारिश ने राहत दी है बीकानेर में तेज आंधी तूफान के बाद बारिश हुई है जिससे तापमान में गिरा बटाई है दिली में तूफान के बाद सुबह से ट्रैफिक सामाने दिख रहा है दिली क्यांट इलाके में जरूर एक बड़ा पेड गिर गया है जिसे हटाने का काम इस्वक जारी है दिली NCR में एक अलधूल बरी आंधी की वज़े से सडकों पर रोशनी कम हो गई जिसे ट्रैफिक सुस हो गया दिली पुलिस ने मौसम विभाग की सुचना पर आज के लिए ट्रैफिक एडवाईजरी जारी की थी लेकिन तूफान कल रात ही गुजर गया दिली NCR से तूफान भले ही गुजर गया हो लेकिन आज भी साफधान रहें घर से निकलने से पहले मौसम की जानकारी लें पेड़ों या बिजली के खंबों के आसपास खड़े ना हो बाइक पर चलने से बचें घर में है तो खिड़की दर्वाजे बंद रखें बिजली के स्विच और गैस पाइपलाइन अच्छे से चेक कर ले जहां स्पार्प का खत्रा हो उस जगह से दूर रहें हिमाचल प्रदेश के रहतांग पास में बरफबारी के बीच फसे पांच लोगों को रेस्क्यू टीम ने बचाया बताया जा रहा है कि भारी बरफबारी में मध्यप्रदेश के दो मजदूर समेट पांच लोग फस गए थे जिने काफी मशक्कत के बाद बचा लिया गया पंजाब के पठान कोट में एक बार फिर कुछ संदिग लोगों के देखे जाने के बाद देहशत परसो रात कुछ व्यक्तियों ने शहर के मैन बजार में कुछ संदिग व्यक्तियों को घूमते देखा है और इसकी सूचना पुलिस को दी जिसके बाद तीन खानों की पुलिस ने पूरे इलाके की चानबीन की लेकिन पुलिस के हाथ कुछ नहीं लगा करीब पिछले दो महीनों में दो-तीन बार इस तरह से इलाके में संदिग व्यक्तियों के घूमने की खबरें सामने आ चुकी है पूर्ट कॉंग्रेस अधेक्ष सोनिया गांधी आज करनाटक के चुनावी दंगल में उतरेंगी सोनिया करीबी किस महीने बाद पार्टी के लिए वोट मांगने के मकसद से जनता के बीच होंगी सोनिया ने इससे पहले 2016 में यूपी विधानसभा चुनाव के दौरान चुनाव पचार किया था लेकिन बारा नसी में रोड़ शो के दौरान अच्छानक उनकी तब्यत खराब हो गई थी आग शाम साढवे चार बजे सोनिया करनाटक के बीज़ापूर में एक रैली को संबोधित करें करनाटक चुनाव में एक रैली के तौरान प्रधान मंतरी मोधी का बेरोजगारी को लेकर कॉंग्रेस पर निशाना कहा 10 साल में कॉंग्रेस में कुछ नहीं किया, बेरोज़गारी विरासत में दी बीजेपी के राष्ट्रिय अध्यक्षामिट चाह ने एक अंग्रेजी अख़बार से बाचीत में बड़ा बयान दिया है अमिचा ने का 2019 तक बीजेपी का वोट है, 50 फीसद हो जाएगा बतादे कि 2014 में बीजेपी को 31 फीसद वोट मिले थे वहीं 1984 में इंदिरा गांधी की हत्या के बाद हुए लोगसभा चुनाव में कॉंग्रेस को अब तक के सबसे ज्यादा 49 फीसद वोट हासल हुए थे कॉंग्रेस सबसे बड़ी पार्टी, बीजेपी दूसरे नंबर पर देवगोडा बन सकते हैं किंग मेकर कॉंग्रेस को 97 सीटे, बीजेपी को 84 सीटे, देवगोडा की पार्टी, जेडियस को 77 सीटे और अन्य को 4 सीटे मिलने का नुवान है 224 सीटो वाली करनाटक विधान सभा में बहुमत कांकडा 113 है हरियाना के गुरुग्राम में खुले में नमास पढ़ने को लेकर चल रहे विवात के बाद जिला प्रशासन के अधिकारी हरकत में प्रशासन ने हिंदू संगटनों के लोगों और वजीराबाद गाउं के लोगों के बीच सुलह कराने की कोशिश की प्रशासन ने गाउं के लोगों के 15 सदस्यों की कमेटी बनाई जो मुस्लिम समुदाय के लोगों से बात करके इस विवात का हल निकालने की कोशिश करेंगे कल हर्याना की कैबिनेट मंत्री अनिलविज ने कहा था कि किसी भी जमीन पर कबजा करने के लिए उस जगह नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं दी जा सकती है इसके पहले सीएम खटर ने भी खोले में नमाज पढ़ने को लेकर एतराज जता है आयोध्या में राम्दला मंदिर के मुखे पुजारी सतेंदरदास ने लगाया है दानपात्र घोटालिक आरोप सतेंदरदास के मताबिक मंदिर के गर्व ग्रह में भक्तों के चड़ावे को लेकर प्रशासन धानधली कर रहा है जिस जगे दानपातर की गड़ना होती है वहाँ सीजी जीवी कैमरा नहीं है रुपई पैसे के लावा जो शद्धालू सोना चांदी जैसी हकीमती धात्वे चड़ाते है उसका कोई हिस्टाब नहीं है प्रशासा ने इन आरूपों को नकार दिया है अयोध्या के कनक भवन मंदिर में सजा है फूल बंगला भगवान राम जानकी के मंदिर को वरिंदावन से आये महन बलराम दास महराज ने फूलों से सजाया है बलरामदास महराज हर साल माई के महीने में फूल बंगला बनाकर पूरे मंदिर परिसर को फूलों से सजाते हैं ताकि गर्मी से भगवान को शीतलता मिल सके। फूल बंगले की जांकी देखने के लिए श्रधालों का तांता लगा हुआ। यूपी में अलिकर के खैर कस्बे में बने पी डव्लो डी विभाग के गेस्टाउस से हटाई गई एम्यू के संसापक सरसाइद एमद खान की तस्वीर सरसाइद की जगह लगी पी एम मोधी की तस्वीर तस्वीर हटाने वाले का अब तक सुरात नहीं मिला यूपी में हम सरकारी बंगलों में नहीं रह पाएंगे पूर मुख्य मंत्री सुप्रीम कोट ने पूर मुख्य मंत्रियों को सरकारी बंगला देने का नियम खारिश कर दिया है मद्यपरदेश में इसी साल होने वाले विधान सबाचुनाव को लेकर हमले और तंस कसना शुरू हो चुका है मद्यपरदेश कॉंग्रस के अध्यक्ष कमलनाथ ने सीम शिवराज सिंग को नालाइक दोस्त कहा आपको बता दे शिवराज ने कमलनाथ को MP कॉंग्रस का अध्यक्ष चुने जाने पर अपना दोस्त बताय था MP कॉंग्रस के नई अध्यक्ष कमलनाथ ने साफ कर दिया है कि आगामी विधान सबाचुनाव में टिकेट किसी कि सिफारिश पर नहीं दिये जाएंगे जो जीतने वारा कैंडिडेट होगा उसे ही मिलेगा कॉंग्रस का टिकेट कमलनाथ ने MP की 230 विधान सबा सीटों में से 1500 सीटे जीतने का लक्ष तै किया है मद्यपरदेश के उजयन में लहसुन के भाव को लेकर किसानों का गुस्सा बढ़ता जा रहा है कल किसानों ने उजयन की कृषी उपज मंडी के कारियाले पर ताला जड़ दिया और लहसुन की शव यात्रा निकाली उजयन में लहसुन के भाव चार सो रुपए प्रती कुंटल से भी कम हो गए है लहसुन के इस भाव पर किसानों की लागत भी नहीं निकल पा रही है दिली के जीटी करनाल रोड पर कल शाम करीब साड़े पांच बज़े अचानक एक चार मंजिला इमारत का हिस्सा गिर गया जिसकी चपेट में आने से साथ मज़ूर घायल हो गए मुंबई अमदबाद के बीच बुलेट ट्रेन के लिए जमीन का मापले ने पहुंचे अधिकारियों का मुंबरह में राजटाकरे की पार्टी MNS के कारेकरताओं ने विरोध किया पश्चि मंगाल के सिलीगडी में TMC और BGP कारेकरताओं में हिंसक जड़प BGP कारेकरताओं पर TMC कारेकरताओं ने किया हमला दो लोग बुरी तरह से घायल हो गए कोलकाता में स्टीफ की टीम ने मावादियों को हथियार सप्लाई करने वाले गिरों का भंडा पोड किया है स्पेशल टास्क फोर्स ने 6 लोगों को गिरफ़तार किया है जिसमें 4 लोग बाबू घाट से गिरफ़तार किये गए हैं इनमें दो लोग बंब बनाने वाली फैक्टरी के कर्मचारी बताए जा रहे हैं, इनके पास से भारी मात्रा में हत्यार बरामद हुए हैं अब आपको बड़े शेहरों के मौसम का हाल बता देते हैं, शुरुवात करते हैं दिल्ली से, जहां आधी राग को धूल भरी आंधी आई, अब आज भारी बारिश की चेतावनी दी गई है, तापमान 34 दिगरी तक जा सकता है और आईए बात मौंबई के करते हैं, जहां वौसम कल की तेरा ही रहने वाला है, आमतोर पर आसमान साफ रहेगा, तापमान 34 दिगरी तक जा सकता है एमदाबाद में गर्मी का प्रकोब जारी है, आसमान साफ रहेगा, धूप रहेगी तापमान 41 दिगरी तक जा सकता है राजकुमार हिरानी की फिल्म संजुका एक और नया पोस्टर हुआ रिलीज एक के बाद एक नए लुक में नजर आ रहे हैं रणबीर कपूर संजिदत के बावपिक है संजु राजकुमार हिरानी की आने वाली फिल्म संजु में मशूर अधाकारा नर्गिस दत की भूमे का निभाते नजर आएंगी मनीशा कोईराला ने इस किरदार के बारे में बात करते हुए कहा अदाकारा नर्गिस दर्थ की भूमे का निभाना मेरे लिए सम्मान की बात है फिल्म 29 जून परेंगी जो बॉलिवूड अभिनेतरी आलिया भट अपनी मा सोनी राजदान और अभिनेता रंबीर कपूर के साथ फिल्म राजी की स्पेशल स्क्रीनिंग पर आई नजर की राज़पती फैसला ले सकते हैं 2015 में समझोते की तेहत इरान से परमाणू कारिकर्म का प्रतिबंध हटा लिया गया था इस समझोते को अब अमेरिका तोड़ सकता है इरान कह चुका है कि अगर अमेरिका करार रद करता है तो ये उसकी एतिहासिक भूल होगी व्लाडिमेर पूतिन ने चौथी बार रूस में राश्रीपती पर्ट समाला क्रेमलिन में हुए समारों को संबोधित करते हुए पूतिन ने कहा रूस को और आधुनिक बनाने की जरुरत है ट्रंक ने पूतिन को बधाई दी भारी बारिश से पूर्वी और दक्षणी चीन के कई हिस्सों में बाढ़ के हालात पैदा हो गए हैं कई लागों में एक मीटर से ज्यादा पानी जमा हो गया है बारिश की वज़े से कई जगे सड़के डूप चुकी हैं सौस से ज्यादा फ्लाइट्स रद हो चुकी है। ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे।